नमस्कार, मैं हूं मनोज कुमार और आप लोगों को बक्सर जिले के न्यूज़ अपडेट के साथ हाजिर हूं। शुरुआत करते हैं आज के समाचार का कोरोना अपडेट के साथ। कल कोरोना अपडेट में केवल एक बढ़ोतरी हुई है, एक व्यक्ति को पॉजिटिव पाया गया है और पहले जो एक्टिव केसेस की संख्या 67 थी वो 68 हो गई, लेकिन रिकवरी अभी भी 145 पर रुका हुआ है। अभी कोई व्यक्ति रिकवर नहीं कर रहा। जिला प्रशासन ने कोई ऐसी सूचना नहीं दी है जिससे ये पता लगाया जा सके कि ये एक और व्यक्ति जो संक्रमित पाए गए हैं ये कहाँ के रहने वाले हैं। साथ ही साथ बक्सर के सोहनी पट्टी में उन घरों की घेराबंदी कर दी गई है जिन दो लोगों को पॉजिटिव पाया गया था और उसे कंटेनमेंट जोन घोषित किया जा रहा है। इसके अतिरिक्त अन्य जितने भी जगहों पर पॉजिटिव पाए गए हैं उन सभी के घरों की घेराबंदी भी की गई है और उस जगह को कंटेनमेंट जोन घोषित किया जा रहा है। अतः आप पूरी तरीके से सचेत रहें, सावधान रहें और सतर्क रहें। ये हमारे बक्सर जिले का कोरोना अपडेट है। 145 लोगों की रिकवरी हुई है और अड़सठ एक्टिव केसेस अभी भी चल रहे हैं। दूसरी खबर हमारे dumraon के बंधन पटवा रोड की है, जहां पर ऐसी सूचना मिली कि चंदन गुप्ता नाम के एक व्यक्ति ने स्वयं से फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। परिवार वाले को भी ये पता नहीं है कि आखिर इसके पीछे का कारण क्या हो सकता है। कोई अपने घर का बेटा जो इतना ज़्यादा मिलनसार था, इतने लोग उसको पसंद करते थे, उनके व्यवहार को पसंद करते थे, वो स्वयं की ज़िंदगी को क्यों समाप्त कर लेगा। उनके जाने से परिवार वाले बहुत ही ज़्यादा शोक में हैं। आसपास के रहने वाले लोगों को भी ऐसा विश्वास नहीं हो रहा है कि कैसे वो बालक अपने ज़िंदगी को समाप्त कर लिए। कुल मिला जुलाकर यही जानना आवश्यक है हम सभी युवाओं को, ज़िंदगी में कोई भी ऐसी समस्या नहीं होनी चाहिए जो कि हमारे आत्महत्या का कारण बन सके। जीवन में कोई भी समस्या इतनी बड़ी नहीं होती जो कि हमें हमारी ज़िंदगी को समाप्त करने के लिए प्रेरित कर सके। कभी भी अगर आप निराश भी हो तो उस निराशा के लेवल को उस हद तक ना जाने दें जब आप अपने जीवन को ही समाप्त करने के बारे में सोचें। वैसे भी जीवन की चुनौतियों से लड़कर और समय के साथ अपने आप को सामंजस्य बिठाकर चलाना और जीवन में आने वाली समस्याओं से निजात पाना, यही जीवन का सार्थक उद्देश्य है। अतः इस प्रकार के आत्महत्या वाले कदम हमें कतई नहीं उठाए। यह बहुत ही अधिक उन लोगों के लिए कष्टकारी होता है जो आपके जाने के बाद आपकी याद में इस धरती पर बचे रह जाते हैं। वो हमेशा आपके जाने के बाद भी बहुत ही ज़्यादा तकलीफ से गुजरते हैं। नावानगर प्रखंड में एक छोटा सा गांव है जिसका नाम है चनवत। उस गांव से ये सूचना आई कि वहां पर एक व्यक्ति का करंट लगने से मृत्यु हो गई, जो कि एक मेडिकल प्रैक्टिशनर थे और वो अपने घर के तरफ वापस आ रहे थे भोजन करने के लिए।
उनके दरवाजे में विद्युत करंट प्रवाहित हुआ था, पता ना कैसे, और जहां पर जाकर वो उसको टच किए और उनके शरीर में करंट प्रवेश कर गया। उनको करंट लगता हुआ देखकर कई लोग दौड़े दौड़े उनके पास पहुंचे, उनको बचाने की कोशिश की गई। उनको बचाने के प्रयास में तीन चार और लोग भी करंट की चपेट में आ गए। हालांकि इतनी ज़्यादा अनहोनी नहीं हुई कि बचाने वाले को भी करंट मारे, हालांकि वो भी करंट की चपेट में आए थे, लेकिन फिर भी वो सकुशल है। लेकिन जो व्यक्ति करंट प्रवाहित उस दरवाजे को टच किए थे उनका डेथ हो गया। चनवत गांव के ही रहने वाले समाजसेवी हमारे मित्र पंकज कुमार ने हमें ये बताया कि उनके परिवार में बहुत ही ज़्यादा परेशानी है। वो अपने पीछे अपने बच्चों को छोड़कर गए हैं, अपने परिवार वालों को छोड़कर गए हैं। हमारे मित्र पंकज कुमार ने ही हमें बताया कि अभी कुछ ही दिनों पहले उसी गांव में आकाशीय बिजली गिरने से भी एक व्यक्ति की मृत्यु हो गई थी, जो बहुत ही ज़्यादा इस गांव पर लगातार दो दो बार ऐसी घटना घटित हुई जिससे कि पर पूरे गांव वाले शोक संतृप्त हैं। सभी गांव वालों को अभी भी विश्वास नहीं हो रहा है कि कैसे कोई इतना जल्दी अपने हंसते खेलते परिवार को छोड़कर चला जाता है। बरसात के मौसम में अक्सर करंट से लोगों की मृत्यु होते रहती है और हम समाचार सुनते रहते हैं। बरसात के मौसम में आपको हर जगह करंट से सावधान रहना है। जहां पर भी बिजली के खंभे अगर गड़े हों, खंभों को नहीं टच करना चाहिए, कोई खुला तार नहीं छोड़ना चाहिए जिससे कि कहीं और करंट प्रवेश कर जाए। बारिश के मौसम में हर तरफ हर तरफ नमी होता है और भींगा रहता है, जिसके कारण आसानी से करंट दीवारों में, ज़मीन में, दरवाज़ों में, खंभों में प्रवाहित होते रहती है। अतः आप अपना ध्यान रखें, सावधानी बरतें और इस प्रकार की अनहोनी घटनाओं से बचें। मौसम विभाग के अनुसार ऐसी सूचना आई है कि आने वाले तीन दिनों तक हमारे बक्सर जिले में बहुत ही मूसलाधार बारिश होने वाली है और बक्सर जिलाधिकारी ने बक्सर वासियों से यह अनुरोध किया है और अपील किया है कि आप अनावश्यक घर से बाहर न निकले, क्योंकि आकाशीय बिजली गिरने की पूरी संभावनाएं हैं। अतः ऐसे लोग जो खेतों में काम कर रहे हैं, बगीचों की रखवाली कर रहे हैं या गांव में है या फिर जहां पर पेड़ पौधे ज़्यादा है वहां पर बिजली ज़्यादा आकर्षित होती है। अतः आप अपना ध्यान रखें और तीन दिनों तक बहुत ही भारी बारिश होने वाली है हमारे बक्सर ज़िले में। आप अपना ख्याल करें। और आकाशीय बिजली गिरने से पिछले कई दिनों तक हमारे पूरे बिहार में कई लोगों का डेथ हो चुका है। उसे देखते हुए हमें अपने जीवन में अपने जीवन की रक्षा के लिए पूर्णतः सावधान रहने की आवश्यकता है और आने वाला तीन दिन हमारे बक्सर ज़िले पर भारी पड़ सकता है। अतः आप अपना ख्याल रखें। अभी कुछ दिनों पहले सड़क दुर्घटना में सिकरौल के बड़का गांव से इलाज कराकर लौट रही परिवार की एक सदस्य का मृत्यु हो गया था। आपको मैंने बताया था इटाढ़ी थाना अंतर्गत नारायणपुर पुल के पास। सड़क दुर्घटनाएं रुकने का नाम ले, नहीं ले रही और ये हमेशा घटित होते ही रहती है, चाहे हम कितना भी सावधानी बरतें, लेकिन फिर भी जीवन की रक्षा करना आवश्यक है। अभी की जो खबर आई आई है, सहियार गांव की रहने वाले एक पति पत्नी जिनकी अभी हाल ही में शादी हुई थी, वो मुंडन संस्कार में शामिल होने के लिए देर शाम बक्सर की तरफ जा रहे थे। प्रताप सागर के नजदीक उनका बाइक का संतुलन बिगड़ गया और दोनों पति पत्नी बाइक से गिर पड़े। दोनों विपरीत दिशा में गिरे और पीछे से एक बार फिर से ट्रक आ रही थी। उस ट्रक का चक्का बाइक पर बैठी पत्नी के ऊपर चढ़ गया, जिसकी वजह से उनकी दर्दनाक मृत्यु हो गई घटनास्थल पर ही। पति भी बहुत ही अधिक गंभीर रूप से जख्मी है, उन्हें इलाज के लिए हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है। यहां पर फिर से एक बात हमें समझना आवश्यक है, बारिश के मौसम में सड़क पर बाइक लेकर चलना, खासतौर से दोपहिया गाड़ी को लेकर चलना, अक्सर चक्का के स्लिप होने का खतरा बना रहता है और पीछे से अगर कोई भारी वाहन आ रहा हो तो अचानक सड़क पर गिरने से पूरी तरीके से दुर्घटनाग्रस्त होने की संभावनाएं बनी रहती है। हम सभी का जीवन बहुत ही अमूल्य है। सड़क पर चलकर और एक छोटी सी यात्रा में अपने जीवन की पूरी यात्रा को समाप्त कर लेना ये बहुत ही ज़्यादा दुखद करने वाली बात है। हम सभी को अपने जीवन के महत्व को समझने की आवश्यकता है और सड़क पर चलते समय हर तरफ से हर किसी से सावधान रहना आवश्यक है। न केवल अपनी गाड़ी से बल्कि आने जाने वाले गाड़ियों से भी सावधान रहने की आवश्यकता है। सड़क को पार करने वाले लोगों से भी सावधान रहने की आवश्यकता है। थोड़ी सी सावधानी हटती है और हम अपने हमें अपनी ज़िंदगी की कीमत चुकानी पड़ती है। शोक संतृप्त परिवार के साथ हमारी संवेदनाएं और हमारी सहानुभूति है। ईश्वर से प्रार्थना है कि जो व्यक्ति घायल हुए हैं इस प्रताप सागर में दुर्घटनाग्रस्त हुए बाइक पर, उस घायल व्यक्ति को जल्द ही जल्द डॉक्टर ठीक करें और वो रिकवरी करें और जल्द ही स्वस्थ हो। सड़क दुर्घटना से संबंधित एक और समाचार ये है कि डुमरांव कोरानसराय पथ पर एक गांव आता है नोनिया डेरा, जहां पर एक पिकअप चलाने वाले वाहन चालक ने एक व्यक्ति को धक्का मार दिया और खुद वो पिकअप सड़क के किनारे बने हुए चाट में जाकर गिर पड़ा। व्यक्ति को आनन फानन में ले जाकर अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां पर उनका उपचार चल रहा है और चालक अपने गाड़ी को छोड़कर वहां से भाग चुके। ऐसे जगहों पर भी जहां पर सड़क बहुत ही ज़्यादा चिकनी हो, वहां पर गाड़ियों की रफ्तार अधिक होती है। ऐसे में पद यात्रा करने वाले लोगों को भी पूर्ण सावधानी बरतने की आवश्यकता है और जो वाहन चालक है वो भी जहां पर गांव आ रहा है, जहां पर कुछ आबादी है, वहां पर अपनी गति पर नियंत्रण रखे तो ऐसे अनहोनी घटनाओं से बचा जा सकता है।
इन तमाम घटनाओं को आपने देखा जो बक्सर ज़िले में घटित हुई। आप इन घटनाओं से अवश्य सीख ले, लेने की कोशिश करें। हमारे जीवन में हमारी निगाहों के सामने जो भी घटनाएं घटित होती है वो हमें कुछ सिखाने की कोशिश करती है, ताकि आने वाले समय में हम इन अनहोनी घटनाओं को टाल सकें। आप अपने जीवन के महत्ता को अवश्य समझें, इन घटनाओं से सीख लें और अपने जीवन की रक्षा करें और अपने आप को सकुशल रखें। बहुत बहुत धन्यवाद।